हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो आप लोगों ने कमेंट किए हुए उन सभी कमेंट का वन बाय वन आप लोगों को जो है मैं आंसर देने वाला हूँ। और यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों के जो कमेंट आए हुए थे कि जो Yearly वाले स्टूडेंट हैं उनके जो है Exam Or Assignment कब होंगे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो Yearly के स्टूडेंट हैं, जैसे अगर आपका जो है विंटर सीजन है Yearly का, तो आपके जो असाइनमेंट है वो अभी हो रहे हैं और आपके जो एग्ज़ाम है वो फरवरी में होंगे। और अगर आपका जो है समर सीजन है तो आपको बता दूँ कि आपके जो असाइनमेंट होंगे वो 2024 में जून में होंगे और एग्ज़ाम जो है आप लोगों की जुलाई में होंगे। ठीक है, तो चलिए अभी जो आपके कमेंट्स हैं उनका यहाँ पे मैं वन बाय वन आंसर देने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मोहित ने जो है पूछा है कि Yearly वालों के कब होंगे, प्लीज़ रिप्लाई। तो इसका आंसर जो है मैं पहले ही बता चुका हूँ अभी स्टार्टिंग में आप लोगों को। उसके बाद नेगी है, इन्होंने पूछा हुआ है कि डीओबी गलत हो गई है और अब कैसे चेंज करें। तो आ, मैंने एक वीडियो बनाई हुई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि कैसे आप लोग जो है जो आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर रॉन्ग हो गई है तो कैसे आप लोग उसको चेंज कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो उस वीडियो को देख लीजिए आप लोग, उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि आपकी जो है जो डीओबी है वो कैसे आप लोगों को चेंज करना है। फिर यहाँ पे मुखी रावत है, इन्होंने पूछा हुआ है कि जो डिजिटल मार्केटिंग का असाइनमेंट नहीं हो रहा है क्या। तो भाई जब आप असाइनमेंट देने जाओगे उस टाइम आपको जिस जिस सब्जेक्ट में के आपके जो है असाइनमेंट हो रहे हैं वो सब्जेक्ट वहाँ पे शो होंगे। अगर वहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग नहीं शो हो रहा है तो इट्स मीन्स कि उसका जो है असाइनमेंट नहीं होगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे आरती बोरा का, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि बीए फर्स्ट सेमेस्टर के जो पेपर हैं दूसरी जगह पे देना है क्योंकि वहाँ पे दूर है। तो आप जो है जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है उसको चेंज कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप लोग जो है जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो चेंज कर सकते हैं, तो उस वीडियो को देखिए आपको पता चल जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि जो फर्स्ट सेमेस्टर में जो यहाँ पे इन्होंने जो यहाँ पे सब्जेक्ट हैं जैसे कि V A C zero nine, B A H L, इनके जो सिलेबस इन्होंने पूछा हुआ है या प्रीवियस क्वेश्चन पेपर। तो सिलेबस देखिए मैंने एक वीडियो में आपको बताया हुआ था लाइव वीडियो में कि कैसे आप लोगों को जो है जो आपका सिलेबस है वो डाउनलोड करना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो इस वीडियो के एंड में आपको जो है यहाँ पे एक वीडियो का आइकन शो होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जा सकते हैं, वहाँ पे आपको जो है वीडियो मिलेगी, उस पर क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको जो है कैसे आपके जो सिलेबस है वो डाउनलोड करना है।
और जो वी ए सी जो जीरो नाइन है वो आपका इन्वायरमेंटल साइंस है। तो इसके जो क्वेश्चन हैं वो मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूँ, चैनल पे वीडियो मिल जाएगी आपको, आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। इन्वायरमेंटल साइंस है ये आपका। फिर यहाँ पे मोहित हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि चार असाइनमेंट जो है वो हो चुके हैं, बट मेरे बाकी चार असाइनमेंट नहीं हो रहे हैं। तो अगर नहीं हो रहे हैं तो वेट कीजिए, उसके बाद कुछ टाइम के बाद ट्राई कीजिएगा, हो जाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि Yearly है तो मेरे कितने एग्ज़ाम और कितने असाइनमेंट होंगे। तो अगर आपका Yearly है बीए का तो आपके जो हैं Yearly होते हैं, जैसे अगर आपने जनवरी में एडमिशन लिया हुआ होगा तो उसमें जो है जो आपके टोटल सिक्स सब्जेक्ट होंगे और छः सब्जेक्ट के आपके असाइनमेंट होंगे और उन्हीं के एग्ज़ाम होंगे। अगर आप बीए फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर है आप लोगों का तो उसमें जो है आपका एक एडिशनल सब्जेक्ट होता है। अगर बीए फर्स्ट ईयर है तो इन्वायरमेंटल साइंस होगा, अगर बीए सेकेंड ईयर है तो ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स होगा, मानव मूल्य एवं नैतिकता। फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे, इन्होंने पूछा हुआ है कि जो E O M one zero one के सब्जेक्ट के बारे में बता दीजिए। तो देखिए ये जो आपका सिलेबस है ये सारा नया है और मैंने आपको वीडियो के थ्रू ये बताया हुआ था कि कैसे आप लोग जो है जो आपका सिलेबस है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे जाके सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे, इन्होंने पूछा हुआ है कि बीए सेकेंड ईयर में बैक आई है, फाइनल के साथ मैं इसका पेपर दे सकता हूँ। जी हाँ, आप जो है दे सकते हैं कि अगर किसी स्टूडेंट की बैक आई हुई है समर सीजन में, अगर वो अभी विंटर सीजन में जो है बैक फॉर्म फिल नहीं करना चाहते तो वो जो है समर सीजन में ही बैक फॉर्म फिल कर सकता है, कोई इशू नहीं होगा इसमें। फिर नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने पूछा हुआ है कि जो अगस्त में बैक फॉर्म भरे हैं उसके असाइनमेंट कब होंगे। तो जो अगस्त में आपने जो है बैक फॉर्म फिल किए हुए थे उनके असाइनमेंट जो थे वो आपको अगस्त में ही देने थे। जैसे अगस्त में जून में आपने बैक फॉर्म फिल किया होगा तो जून में आपके असाइनमेंट हुए होंगे तो वो आपके थे। और जुलाई में जो है आपके जो है जो अगस्त में आपने बैक फॉर्म फिल किए थे, अगर उस टाइम जो है आप लोगों के वहाँ पे ऑप्शन आ रहा था Exam Or Assignment का, उसके बाद हुए हैं तो वो आपके एग्ज़ाम थे। आप एक बार लॉगिन करके देख सकते हैं, आपको जो है पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने पूछा हुआ है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए इस एग्ज़ाम में कितने सिलेबस पढ़ना पड़ता है। तो देखिए आपका जो सिलेबस है जो फर्स्ट सेमेस्टर का वो आपको सारा पढ़ना पड़ेगा, उसी में से आप लोगों के क्वेश्चन आएंगे। और अगर आप लोगों के पास सिलेबस नहीं है तो मैं आपके जो दो हज़ार तेईस में बीए फर्स्ट ईयर के जो अभी एग्ज़ाम हुए हैं उनके क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके लेके आ रहा हूँ, आप उनको देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है आपके जो असाइनमेंट हैं वो भी उससे भी रिलेटेड मैंने वीडियो डाली हुई है, तो आप जाके देख सकते हैं उनको, ठीक है। फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि फोर्टीन सितंबर 2023 में जो है एडमिशन लिया है फर्स्ट सेमेस्टर में, क्या हमारे भी असाइनमेंट हो रहे हैं? जी हाँ, अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर है तो आपकी भी असाइनमेंट हो रही है अभी, और असाइनमेंट के बाद जो है फरवरी में आपके एग्ज़ाम होंगे, तो अभी से अपनी तैयारी कर लीजिएगा सभी लोग। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने पूछा हुआ है कि BA second year U O U के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए, साथ में पढ़ा भी दीजिए। तो देखिए जो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वो मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करके लेके आ रहा हूँ, उनको देखिए। वहाँ से कुछ क्वेश्चन रिपीट होंगे, थर्टीन क्वेश्चन में से तीन चार क्वेश्चन वहाँ पे रिपीट होंगे, तो तीन चार क्वेश्चन अगर रिपीट होते हैं तो ईज़िली आप जो है आपका जो भी एग्ज़ाम होने वाला है ईज़िली उसमें पास हो सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को बताऊँ कि अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो अभी तक ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मैंने WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ है तो लाइक कर लीजिए एक बार। और यहाँ पे जो आपके कमेंट्स थे उनका जो आंसर है वो सभी कमेंट्स का मैंने इस वीडियो में दे दिया है। अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके जो कमेंट्स हैं उनका आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा आपको कल इसी टाइम पे। और दोस्तों अगर आप लोगों ने जो है आपको पता नहीं है कि कैसे आपको जो है लॉगिन करना है असाइनमेंट देने के लिए, कैसे आपको आपकी बुक डाउनलोड करनी है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो दी हुई है, उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and good night.